Hello students, आज हम पढ़ेंगे continuity के बारे में तो इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि दिया गया function कब continuous कहलाया जाता है दिये गये point पे और साथ साथ में 2-3 numerical भी देख लेंगे जिससे करके continuity का सारा concept clear हो जाए So I hope you are ready with your pen and paper So without wasting much time, let us start this video तो अब कोई भी function continuous है के नहीं वो हमें check करना है तो सबसे पहले तो एक example ले लेते हैं जैसे के हो गया 3x² प्लस 5y ये एक function देखे रखा है और हमें check करना है कि ये 3, 2 पे continuous है या नहीं तो उसके लिए 3 condition satisfy होनी चाहिए ये 3 important condition है जो बोर पे हम देख लेते है पहली condition कौन सी है कि जो function हमें देखे रखा है f of xy वो function defined होना चाहिए कहां पे at x naught y naught पे ठीक है ये क्या हो गया हमारा f of xy ये function defined होना चाहिए कहां पे x naught y naught पे या ये point पे ये function defined होना चाहिए ये false condition है तो कैसे कि ये f of x y यानि ये 3 2 रख दे कि इसके अंदर इसके अंदर तो ये 3 x की जगा क्या लख रहेंगे 3 square प्लस y की जगा क्या रखेंगे 2 तो ये हो जाएगा 27 प्लस 10 तो ये हो जाएगा 37 यानि कि ये जो function हमारा है 3 2 ये क्या है defined है ठीक है क्यों defined है क्यों उसकी value 37 है infinite न x not y not कैसा होना चाहिए defined होना चाहिए f x not y not यानि किया ये हो गया x not y not x not y not f of x not y not कैसा होना चाहिए defined होना चाहिए तो first condition satisfy होने चाहिए दूसरी condition कौन सी दूसरी condition ये है कि जो हमें function देखे रखा है f of x y यहाँ पे लिख लेते हैं limit x tends to x not y tends to y not इसकी जो limit है, ये limit exist होने चाहिए, अब ये वाला point हमने पिछले वीडियो में detail में discuss कर चुके है, limit exist होने चाहिए, उसके लिए हम क्या करते थे, L1 डूनते थे, L2 डूनते थे, अगर बराबर आया, तो y is equals to mx रखके L3 डूनते थे, वो भी बराबर आया, तो y is equals to mx रखके L 4 डूनते थे, चारो value से इमाई, तब हम बोलेंगे L, limit इसकी exist करती है, तो इसपे detail में नहीं discuss करेंगे, पिछले वीडियो पूरा इसपे ही था, existence of limit पे, तो दुसरी condition कौन सी है, कि जो function देके रखा है, उसकी limit exist होने चाहिए, कुछ limit आने चाहिए, ठीक है, सपोर इसकी limit आ limit x tends to x0, y tends to y0, f of xy की जो limit find करे, जो exist होने है, इस तरीके से, वही answer हमारा आना चाहिए, f of x0, y0 का, f of x0, y0 का answer, suppose करते हैं, कि इतना 37 आया, यह रहा, तो इसका भी answer कितना आना चाहिए, 37 ही आना चाहिए, या फिर यह जो limit exist करती है, उसका answer 0 आया, तो इसका answer भी 0 आना च चाहिए, तो अगर यह 3 condition satisfy होती है, तब ही हम बोल सकते हैं, कोई भी function दिये गए point पे continue है, ठीक है, तो यह 3 condition अच्छे से आपको याद रखनी है, वापस एक बार देख लेते हैं, पहली condition कौन सी थी, कि f of x0, y0 define होना चाहिए, कुछ इस तरीके से, दूसरी क्या condition है, कि जो भी function देखे रखा है, उसकी limit exist होनी चाहिए, और जो limit का answer आया, जो limit का answer आया, वो ही इसका answer आना चाहिए, तो जल्दी से screenshot ले लो और इसके base पे numerical देख लेते हैं, false numerical है, evaluate limit xy tends to 1,2 x square y cube minus x cube y square plus 3x plus 2y, तो इसकी value evaluate करनी है, तो ये जो function देखे रखा है, ये कौन सा function है, polynomial function, polynomial function यानि किया ऐसा function जिसमें एक से ज़्यादा variable हो, तो यहाँ पे एक से ज़्यादा variable हम देख सकते हैं, तो एक note बना के आप लिख लेना अपनी note में, क्या कि जब भी function polynomial है, तब वो polynomial function हमेशा कोई भी point पे continuous रहता है, तो आप ऐसे लिख सकते हो, कि polynomial function is always continuous at every point, अगर polynomial function देखे रखा है, तो यह जो continuity test है, तीन point है, यह हमें देखने की भी ज़रूर नहीं, क्यूंगे polynomial function है, वो हमेशा continuous होता है, तो सीधे सीधा, जो value देखे रखिए, x, y की, वो ही इसमें insert कर देते हैं, और इसकी limit हम find कर लेंगे, तो वो ही हमारा answer बन जाएगा, तो य यहां पे x की जगा पे 1 का square, y की जगा पे कितना है, 2, तो 2 का q, minus x की जगा पे 1 का q, y की जगा पे 2 का square, plus 3, x की जगा पे 1, plus 2, y की जगा पे 2, तो यह हो जाएगा, 8 minus यह हो जाएगा, 4 plus 3, यह हो जाएगा, plus 4, 4 से 4 cancel हो गया, यह आजाएगा 11, तो यह आजाएगा हमारा answer और नीचे note करके आप लिख लेना, as it is a polynomial function, so it is continuous at everywhere, next, देख लेते हैं, next है, discuss the continuity of f of xy, 3x square y divided by xy plus y square, if xy not equals to 0,0, and which is equals to 0, if xy is equals to 0,0, ठीक है, तब कैसे start करें, अब यहां पर हम यह 3 condition लगाएंगे, first condition कौन सी है, कि f x not y not defined होना चाहिए, तो वो ही कर देते हैं, कि यहां पर f x not y not क्या होगा, यह वाला लेते हैं, easiness के लिए 0,0, तो 0,0, इसके अंदर रखना है, हमें यह function के अंदर रखना है, तो 3, यह कितना हो जाएगा, 0, y divided by, यह 0, 0, उसके कितना हो जाएगा, 0, यानि f 0,0, यह कितना हो जाएगा, f, इसको क्या बोल देंगे, f x not y not, यह कैसा हो जाएगा, 0 कैसा हो जाएगा, defined है, 0 का value, तो defined होता है, ठीक है, तो first condition, check कर लिए, हमने f x not y not defined है, हां है, दूसरी condition, यह वाली check करते हैं, तो यह वाली condition क्या है, limit x tends to x not, x not है, यहाँ पर कितना है, 0, y tends to y not, 0 है, function क्या देखे रखा है, f of xy, 3x square y divided by x square plus y square, ठीक है, अब 0 रखेंगे तो क्या होगा, बट अब यह से x की जगा 0, y की जगा 0 रखतो, तो इसका answer कितना जाएगा, 0 आ जाएगा, ठीक है, अब इसकी limit exist करती है, तो हाँ, हम बोल सकते है, 0 है, एक्जिस्ट करती है, ठीक है, थोर्ड कंडिशन क्या है, थोर्ड कंडिशन यह बोलती है, कि limit x tends to 0, y tends to 0, यहाँ पर x not, y not आएगा, ठीक है, तो यहाँ पर change करी देता हूँ, मैं easiness के लिए, x not, y not, जो भी देखे रखी है, at point, यह वला, x not, y not, 3x square, y divided by x square, plus y square, इसका जो answer आया, वो किसके बराबर होना चाहिए, f x not, y not, यानि इसके बराबर होना चाहिए, f 0, 0, तो है, हम बोल देंगे, इसका answer 0 है, इसका answer 0 है, तो लास्ट मेल बोल देंगे, कि यह जो function देखे रखा है, वो continuous है, 0, 0 पर, लास्ट एक देख लेते हैं, आखरी numerical है, show that f of xy is equal to 2xy, यह बें x square, plus y square, xy not equal to 0, 0, और 0, xy is equal to 0, 0, is continuous at every point except at the origin, यानि यह जो function देखे रखा है, वो origin के अलावा सारी जगा पे continuous है, तो यह वाली line important है, is continuous at every point except the origin, तो जब ऐसी line देखने को मिले आपको, तो एक बात समझ लेना, कि यह जो point number 2 है, इसके अंदर आपको इसकी limit exist करती है या नहीं, वो check करना जरूरी है, यानि L1, L2, L3, L4 तोणना जरूरी है, अगर ऐसी line last में दी हो, तो कि यह origin के अलावा सारी जगा continuous है, अगर यह line नहीं दी, तो simply जो previous second numerical में हमने करा था, simply value रख दो, limit find कर दो, लेकिन ऐसी line लिखती है, तो limit existence चेक करना पड़ेगा, ठीक है, तो शुरू करते हैं, कैसे करेंगे, तो पहली condition f of xy defined होना चाहिए, तो लिख लेते हैं आपके, कौन सा है, 0,0 इसी पड़ेगा, 0,0 यह function देखे रखा है, इसके अंदर रख दो value, so 2,0,0 यहाँ पे 0,0 यानि f of 0,0 का value आगया 0, यह defined है, तो हम बोल देंगे 0 value तो defined है, अच्छा, आगे बढ़ते हैं, अब क्या चेक करना है, कि limit x tends to x not, y tends to y not, इसकी limit exist होनी चाहिए, तो यह limit exist होती है या नहीं, वो पहले check कर लेते हैं, अगर limit exist है, तो फ़र स्टेप पे जाएंगे, अगर limit exist नहीं करती, तो हम बोल देंगे कि यह function continuous नहीं, ठीक है, तो second condition के लिए क्या करेंगे, लिख लेते हैं, limit x tends to 0, y tends to 0, ठीक है, function कौन सा है, 2xy divided by x square plus y square, इसकी limit exist है कि नहीं, वो चेक करनी है, क्यों कि यह वाली line लिखके रखी है, कि origin के अलावा सारी जगा पे continuous है, इसलिए, तो कैसे करेंगे, पहले l1 find करते थे, पिछले वीडियो में सारा detail में देख चुके है, l1 कैसे find करते थे, तो पहले x की value लगाएंगे, तो into the bracket limit x tends to 0, यह क्या हो गय divided by x square plus y square, ठीक है, which is equals to limit y tends to 0, यह कितना आजाएगा, x to 0, y, x की जगा 0, y, अब y की जगा 0 रखोगे, तो 0 आजाएगा, यानि l1 का value हमें 0 मिल चुका है, आगे बढ़ते हैं, यहां से करते हैं, अब l2 का value find करेंगे, तो l2 का value कैसे find करेंगे, तो उसके लिए हम बोल पहले किसकी value रखे, y की, तो limit x tends to 0, यह limit y tends to 0 function है, 2xy divided by x square plus y square, तो limit x tends to 0, y की जगा 0 रखेंगे, तो 2x 0, यह x square 0, अब x की जगा 0 रखोगे, तो यह l2 का answer के आजाएगा, l2 का answer आजाएगा, 0, l1 बराबर l2 है, तो l3 find करना पड़ेगा, l3 कैसे find करेंगे, y की जगा mx So, l3 is equals to limit x tends to 0, फिर बोल देंगे limit y tends to mx रखेंगे, यह function में, 2xy divided by x square plus y square, तो, which is equals to limit x tends to 0, इसके अदर y is equals to mx रखो, so x, यह m into x divided by x square y की जगा, mx तो m square x square, So, limit x tends to 0, यह हो जाएगा हमारा 2mx square, divided by x square common निकाल देते हैं, 1 plus m square, ठीक है, तो यह x square से x square cancel हो जाएगा, आगे बढ़ते हैं, l3 is equals to, अब क्या बचा हमारे पास, हमारे पास बचा यह 2m, divided by 1 plus m square, अब यह बचा हमारे पास, तो यह limit x tends to 0, निकाल देंगे, क्यों निकाल देंगे, क्योंकि x का कोई term है ही नहीं, तो इसका मतलब l3 का value, यह हमें मिल चुका है, तो हम बोल देंगे, l1 is equals to l2 तो है, 0, 0 तो है, लेकिन l3 के बराबर नहीं है, और l3 के बराबर नहीं है, और l3 depend करता है, m पे, सिर्फ और सिर्फ m पे, इसलिए, यह जो function देके रखा है, उसकी limit जो है, वो does not exist, ठीक है, अगर इसकी limit exist नहीं करती, तो हम बोल देंगे, that function is not continuous, ठीक है, तो यह final answer रहेगा, इसका कि यह function continuous है नहीं, यह limit check करने का कोई सवाल ही नहीं आता क्यों, यूगि लिमिटी exist नहीं करती, तो step number 3 पे जाना ही नहीं है, ठीक है, तो यह सारा था concept continuity का, so I hope आपको समझ में आ चुका होगा, तो इस वीडियो में बस इतना ही, so till then, read hard work out, thank you very much.